आप देख रहे हैं समाचार एजंसी अफ इंडिया में साइन नियूज शुकल पक्ष द्वादशी से संपून भारत वर्ष में श्री राम जन्मुए से आए अक्षत कलश की यात्रा जिले वम नगर में निकाली जा रही है इस संबंद में जानकारी दी गई विश्व हिंदू परसद के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि श्री राम जन्मुए से आए हुए अक्षत कलश प्राचीन अति प्राचीन अतिहासिक पुरातत्विक और सामरिक धार्मिक महत्व के मठ़ मंदर से शुभाया त्रक रोप में निकाली गई इसे शे हर के विबन मार्गों से होकर घुजारते हुए शक्रवारी इस्थित राम मंदर रे जाया गया जहां राम मंदिर से शहर के समस्त 24 वाड़नों के लिए अक्षत कलश वितरित किये गए कलश यात्रा की संपूर तैयारी विश्व हिंदू बर्षद इवं सर्व सनातन धर्म के नागरिकों द्वारा की गए यात्रा को भावड़ बनाने में विश्व हिंदू बर्षद बयतरंग दल का विशेश योगदान रहा मट मंदिर में 31 अक्षत कलशों को सुसज्जित कर संपूर विदिवधान से दर्म गुर्मयवन भावनोदारा पूजा नर्चनकर श्री राम भगवान की आरती के पश्चात यात्रा निकाली गई यात्रा में हजारों की संख्या में धार्मिक भावना से ओद्प्रोद महिला पुर्षों की तादाद देखते ही बन रही थी इस यात्रा में भगवान श्री राम सीता माता भगवान श्री राम की रक्ष्मार राम भक्त हनुमान भगवान हनुमान की सुन्दर जाकी इवं भगवान हनुमान की विशाल रूप धारण किये हुए विशाल का हनुमान जी की जाकी अक्षत कलश की पद्यात्रा में शामि इस दोरान महाविर्य वायम शाला के स्वेम सेवकों के द्वारा प्रदर्शन भी किये गए यह यात्रामट मंदर से आरंब होकर चिनवारा चौक नगरपाली का जीन रोट से होती हुई नेरु रोट पहुची और नेरु रोट से भगवान श्री राम के शुक्रवारी इस्थित मंदर में यह वहाँ पहुची और उसके उपरांद इस यहां से इन अक्षत कल्शों का वित्रन आरंब हो इसके साथ ही हम आपको बता दें बारा पत्तर में मराहिम आता है स्थित कपिश्वर हन्मान मंदर में अयोध्या में भगवान श्री राम लला की प्रांद दिश्टा के निमित से पूजित अक्षत कल्श की शुबा यात्रा इवम पूजन का कारक्रम लग किया गया है कपिश्वर हन्मान मंदर के बुख्य पुजारी पंडित उपेंद्र महराज ने बताया के तेईस दिसम्बर को दो बजे कपिश्वर हन्मान मंदर में इसका आगमन होगा स्वागत वैदिक बरमाउन लुक्तारा पूजन किया जाएगा तेईस दिसम्बर को ही शाम चार बजे हन्मान मान चालीसा का सामोहिक बाठ किया जाएगा इसी दिन साथ बजे सामोहिक महारती महापसाद वित्रन इसी रातरी नौ बजे संगीत मैं सामोहिक सुंदर कांड का पाठ होगा अगले दिन 24 दिसम्बर रविवार को प्राते 9 बजे पूजन प्राते 10 बजे से 5 बजे तक अक्षण अरपन जो भक्त अपने घर से लाएंगे चावल उसका अरपन किया जाएगा 24 तारीक को रविवार को ही 10 बजे से राम रक्षा स्रोत का सामोहिक 108 बार पाठ किया जाएगा रविवार को दोपर एक बजे तुलसी मंजरी से अक्षत कलश का विश्व सहस्त नाम से सहस्त रार्शन एक अदशी एवं रविवार को तुलसी स्पर्श वर्जित आता है सभी भक्ष तुलसी मंजरी को शुक्रवार के दिन दूर कर अपने घर से लेकर आने की अपील मुख्य पुजारी पंडित उपेंदर महराज के द्वारा की गई 24 तारीक को दोपर 3 बजे माताओ बहनो दारा सामोहिक संदरपाठ का संगीत मैं पाठ होगा 24 तारीक को रातरी 7 बजे संमोहिक महारती महाप्रसाद फितरण होगा 24 तारीक को रात 8 बजे बजन संद्या और 25 तारीक को सौंबवार सुब़े 10 बजे अक्षट कलश की विदाई मरही माता मंदिर से होगी ये मराई मत्या मंदिर का कारक्रम समाचार एजिंसी अफ इंडिया को प्राप्त हुआ जो हमने आपको बताया अक्षत कलश संपूर जिले में, संपूर प्रदेश में, संपूर संभाग में, संपूर देश में इसी तरह से विद्रित हो रहे हैं और वहां से ये आयोध्या लेकर जाना प्रस्ता विद्र देख सकते हैं कि ती सुन्दर यहां जहा की दिखाई दे रही होगी समाचार एजिंसी अफ इंडिया की साइन उसके लिए अशोक सौनी की रिपोर्ट शायर के विबिन मार्गों से ये यात्रा गुजरी और धर्म में शिव की नगरी एक बार फिर धर्म में होती नजर आई यहां आपको दिखाई दे रहा होगा यात्रा शोभा यात्रा हैं से निकलती होगी दिखाई दे रहे होगी समाचार एजनसी अफ़ इंडिया की साइन यूज के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट अगर आपको समाचार एजनसी अफ़ इंडिया की साइन यूज बें खबरें पसंद आ रही हो तो आप इन्हें लाइक, सब्सक्काइब और शेयर जरूर कीजेगा आप सभी का सहयो लगातार मिल रहा है आडियो बिलेटिन्स एक बार फिर आरंब की गई है इन आडियो बिलेटिन्स को आप सुनना ना भूलिये प्रजैशिक आडियो बिलेटिन, धार्मिक आडियो बिलेटिन, मोगली आडियो बिलेटिन और धार्मिक आईडियो बिलेटिन सभी एक साथ ही यहां पर आपको मिल जाती है समाचार एजिंसी अफ इंडिया की साइन है उसके लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट अगर आपको एक खबरें बसंदा रही हूं तो आपने लाइक सब्सक्राइबर शेयर जरूर कीजेगा फिलाल आपसे अजाज़त लेना चाहेंगे हम से राजर होंगे चैहिंद अगर को साइन होता है अ अ झाल झाल झाल